यह है TCS का share और TCS का share का buyback हो रहा है, तो basically हम कोई भी share हो ना, उसका buyback का क्या process है और किस तरह से हम buyback के लिए apply करते हैं, वही जानेगे हम, तो basically 4 crore share यह खरीते वाली है market से, और उसका price जो है, वो 4500 रुपीज इन्होंने decide किया है, 4000 का वीस में price चल रहा है, तो approximately 13% का gain है, औ और जो amount company pay करेगी वो है 18,000 crore, और यह total percentage of share है, तो 1.03% of shares का buyback कर रही है, और इसका जो process है, वो है tender process, tender offer के तुरू, tender offer का मतलब का होता है, tender offer का बहुत है, बहुत ही simple मतलब है, इसका मतलब है कि आप अपने shares को bid करेंगे, मतलब आप कितना share देना जाए, माल लेते हैं, 20 share accept करें, हो सकता है, 100 के 100 share accept कर लें, इसी को tender offer करते हैं, और यह acceptance ratio होता है, माल लेते हैं, acceptance ratio 10 होगा, 10 होगा, तो इस मतलब क्या होगा, कि 100 में से 10 share ही आपके accept होगे, अगर 50 होगा, तो 100 में से 50 share आपके accept हो जाएंगे, तो इस वीडियो में basically हम देखेंगे कि जेरोधा, और ICICI direct के अंदर में हम किस तरह से apply कर सकते हैं, buyback के लिए, तो देख लेते हैं, directly अभी TCS के इसमें चले जाते हैं, buyback में चले जाते हैं, यह जिरोधा में है, तो सबसे पहले हम जिरोधा में देखेंगे, ठीक है, तो जिरोधा का process में बता रहा हूँ, simple सा आपको कुछ नही करना है, और यहां पर अपनी ID पर क्लिक करना है, और यहां पर console पर आपको क्लिक करना है, तो यहां पर यह सारी details आपको मिलेगी, तो इसमें आपको portfolio के अंदर क्लिक करना है, जब portfolio के अंदर आप क्लिक करेंगे, तो यह सारी आपको option दिखाई देंगे, इसमें आपको किसम होने का टाइम क्या है तो बाइबेक के लिए थोड़ा टाइम लगता है अभी कंपनी ने सिर्फ एनौस्मेंट की है कि हम बाइबेक करेंगे लेकिन उसकी डेट अनौस्ट नहीं हुई है अभी शेयर होल्डर का अप्रूवल मिलेगा अप्रूवल के बाद में यहां पर आपक अभी मैं सम्मेट करने के बाद मेरे पास्याइं तो है नहीं तो यह रिजेक्ट हो जाएगा लेकिन आपको फ्रॉसस समझ में आ जाएगा यह देखिए यह वाला पेज को लेगा इसमें आपको इसमें और यहां पर यहां पर क्क्राइब तो 1725 प्राइज है और total offer हम यहाँ पर दे रहे हैं और यहाँ पर हमें submit करना है और यहाँ पर यह दिखा रहा है offer quantity should not be greater than available quantity हमारे पास zero quantity है तो हम यहाँ पर apply नहीं कर सकते लेकिन अगर आपके पास है तो आप इसमें आसानी से apply कर सकते हैं और यह मेरा एक वीडियो है पहले का लास्ट यह का वीडियो है इसमें मैंने पूरा प्रॉसेस दिखाया हुआ और exactly TCS के अंदर में ही apply करके दिखाया हुआ है वहाँ पे 3000 के price पे यह issue apply हुआ था बाइवेक का तो वह आपको देख सकते हैं live मतलब किस तरह से हमने better bid गया था और अधियल टाइम में बीड किया था तो वहाँ पर आप जाकर एक्दम क्लियर देख सकते हैं